अब्रिवन देखे अभी क्वेस्चन हम लोग हिंदी मेडियम सही लेके चलेंगे लेकिन कुछ ट्रिक्स है इस पर बैसिकली आपको जो है पहले हमने इसको कलास वाइज बना दिया है लेकिन यह जो क्वेस्चन है यह आपको ट्रिक्स पर आधारित है जस्ट एक सेकेंड या दो सेकेंड में आपके कलकुलेशन छेमता पर डिपेंड करता है ट्रिक्स बताएंगे इस पर हम लोग चार तरह के कोशन हम लिलिया है तेकि जदी दो आंकों की संख्या एवं उसके आंकों को उलटने से बनी संख्या का जोग 33 है तो संख्या के आंकों का जोग 33 है तब तो उसके आँचों को उल्टने से बनी संख्या का अंतर 45 हो तो उसके आँचों का जोगफल क्या होगा। तीसरा है जदि कोई संख्या आपने एक बाटा तीन से अठारा अधिक है तो जदी जगह कुछ भी होगा। हम लोग जनरलाइजड एक फॉर्मूला पर डिस्केस करेंगे इस पर कुएस्टेन है हम पर छोथा नमबर जदी किसी सेंख्या को आठ बटा सत्रह से गुना करने को कहा गया भूल बस वह आठ बटा सत्रह से भाग दे दिया जिसे से प्राप्त परिनाम बास्तविक परिनाम से 225 अधिक प्राप्त हुआ दी गई सेंख्या ग्यात करें चुकि ट्रिक्स की बात करते हैं तो सीधे सीधे फर्स्ट वाला हम लोग चलेंगे तो जिदी पहला है वो क्या कहता है आपको दो अंकों और उसके अंकों को पलटने से बनी सेंख्या का जोग मान लिया एक बात कहत रटने से वाई एक्स बनेगा और इन दोनों को जब जोडेंगे तो यह आएगा 33 तब उसके अनुसार एक्स प्लस वाई बराबर क्या होगा के लिए जो सबसे पहला नियम क्या है वो सीधा सिधी जो उनके आंकों का जो जोगफल आता है यहां पर दोनों सेंख्याओं का ज जोग होगा वो तीन होगा याने मान लो मान लिया क्या होगा और इसको पलट देंगे तो एकईस होगा इन दोनों को जोड़िये तो देखे 33 होगा याने अंकों का एक प्लस दू एक्स प्लस वाई कितना होगा आपको तीन होगा या जिदी आपके रहेंगे जिसे यहां पर हमारा जदी दो अंकों की संख्या होगा उसके अंकों को उलटने से बनी संख्या का अंतर 45 है अभी यहीं पर देखे एक्स वाई है मान लिया पलटने से वाई एक्स होगा इसके दोनों का अंतर जदी 45 है ये दोनों का भागा कर देंगे इसको जिदी 9 से करेंगे 9 5 के 45 याने हो जाएगा 5 याने एक स्पलस वाई बरावर 5 होगा यह आपका हो गया एक दूसरा क्वेस्चिन तीसरा और चोथा थोड़ा सा हटके है इसको भी जेनरलाइज फॉर्मूला में हम लोग बनाते हैं वहां पर कहता है कि जदी कोई सेंख्या अपने एक बटा तीन से तो मान लिया कोई सेंख्या के हम लोग बात करें तिसरा क्वेस्चन लिखता है कि जदी कोई सेंख्या अपने एक बटा तीन से अठारा मतलब अपना तीसरे भाग से अठारा अधिक है तो संख्या क्या होगा जदी इस तरह का question है तो इसको हम लोग क्या करते हैं एक general formula हम लोग बनाते हैं यहाँ पर अब वो general formula यह है कि माना कोई भी संख्या जदी अपने x बटा y में भाग से z अधिक है तो वह जो संख्या होगा वह संख्या होगा yz बटा y माइनस x या फिर x माइनस y जदी x बड़ा है तो x माइनस y कर देंगे y बड़ा है तो y बड़ा है चुकि negative में answer नहीं आएगा तो इस इसको देखे हम तो क्या है x के जगह आपका 1 है y के जगह आपका 3 है z के जगह आपका 18 है इसलिए वह संख्या क्या होगा yz that is 3 गुना 18 बटा आपको हमने क्या बोला y माइनस x चुकि y बड़ा है तो y माइनस x करेंगे 3 माइनस x बराबर दू यह हो गया इतना that is हो जाएगा यह 27 क्याने वह संख्या क्या होगा 27 होगा यह एक फर्मूला हो गया जदी कोई भी संख्या आपने x बटा y में भाग से जेड़ अधिक है तो वह संख्या हो जाएगा yz by y माइनस x चाहे x माइनस y यह एक आपका हो गया यहां पर चौथा कि यह बात करें तो 17 से गुना करने को कहा गया भूल बस वह 8 बटा 17 से भाग कर दिया तो हम बोल रहें कि जदी किसी संख्या को x बटा y से गुना करने को कहा गया लेकिन वह क्या कर दिया x बटा y से उसको भाग दे दिया जिसके कारण चुके देखे भाग देगा तो क्या होगा परिनाम जो हो से ज्यादा प्राफ्त हुआ तो जदी где X बटा Y से गुंणा करने को कहें हम लोग लेकिन वो क्या कर दिया एक सब Rider J अधिक प्राफ्त होता है मान लिया जाए तो इस इस्थिति में वह साइख्या जो है वह साइख्या का आगे लिखेंगे यानि इस इस्तिति में क्या करेंगे जिदि इस को देखें आठ बटा सत्रा तो एक्स के जगा आठ है यहां सत्रा है और यह जेट के जगा दूसर पचीस है तब यह हो जाएगा एक्स इन्टू य देट इस आठ गुना सत्रा बटा सत्रा स्क्वाइर देखें य स्क्वाइर शत्रा बड़ा है तो सत्रा स्क्वाइर माइनस सत्रा स्क्वाइर माइनस आठ स्क्वाइर गुना जेट बराबर होगे आपका दूसर पचीस इसको थोड़ा फास्ट आपको करना कड़ेगा बनाज दो परेखा बड़ावर 8 गुणा 17 इसको करेंगे सकत्रा स्क्वाइश Mines 8 8 स्क्वाइर यह तो 2 स्क्वाइर निकाल लेंगे या फिर इसको कैसे करेंगे आप 17-18 sub 17 7 9 गुणा यहां हो जाएगा– 9- सतरा आठ पचीस पचीस गुना जैड हो गया दूसों पचीस इसको नौ से काटेंगे नौ एकम नौ नौ दुनी अठारा चार बाइस नौ पांचे पैतालिस फिर पचीस से पचीस कट गया सतरा और आठ को गुना कर देंगे यह आ जाएगा आपका 136 यह हो जाएगा आंसर तो इस ट्रिक्स को आप याद रखेंगे यह चारों ट्रिक आपका बहुत काम आने वाला है थैंक यू सो मच